नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Ek Sandesh पर। मैं राहुल लोधी इस समय उत्तराखंड यात्रा पर हूं और साथ ही साथ हमारा Mission 2024 चल रहा है, क्योंकि चुनाव आने वाला है केंद्र सरकार का। और हम पूछ रहे हैं आम जनता से, नुक्कड़ नुक्कड़ पर जाकर, उत्तराखंड हो या उत्तरकाशी हो या गंगोत्री हो, जहां भी हमें जनता मिल जाती है। हालांकि यहाँ इतना क्राउड नहीं है कि हम किसी, हर किसी जनता को पूछ पाएँ, लेकिन जो भी हमें दुकानें मिलती हैं या हमें को, कोई व्यक्ति मिलता है तो हम उनसे ज़रूर पूछते हैं कि 2024 में क्या आने वाला है, कौन आने वाला है। और साथियों, इस समय हम श्रीनगर, जो कि उत्तराखंड में पड़ता है, और श्रीनगर के बीच रास्ते में लगभग तीन घंटे से रुके हुए थे और हमारी हेल्प इन लोगों ने बहुत की। इनसे जानते हैं। देखिए, छोटी-छोटी सी दुकानें हैं। हम उत्तराखंड में हैं और हमने अनुभव किया कि यहाँ पर कहीं ना कहीं बेरोजगार, बेरोजगारी ज़्यादा है। ये लोग यदि पर्यटक ना आएँ तो इनकी रोज़गार की व्यवस्था क्या होगी, इस पर के-, केंद्र सरकार और राज्य सरकार को भी सोचना चाहिए। रोज़मर्रा की जीवन गुजारने के लिए ये लोग केवल पर्यटकों पर ही निर्भर रहते हैं। और इनसे जानते हैं कि आपको यहाँ देखिए एक नई चीज़ और मिलेगी, माल्टा इसका नाम है। हमने भैया से बहुत बार पूछा और बहुत हमने खाई भी, बहुत टेस्टी भी है। तो भैया आपका क्या नाम है?
मेरा नाम भैया जी लाखी राम है।
तो आ, आप यहाँ पर क्या करते हैं, कैसे आप अपनी ज़िंदगी का जीवन यापन करते हैं?
भैया ये जी पहाड़ों में मुश्किल से सामान लाना पड़ता है ढोके इधर उधर से, बस इसे अपना गुजारा करते हैं।
हम्म। अच्छा, ये जो चीज़ है इसे क्या बोलते हैं और ये क्या फ़ायदे हैं इसके?
जी। ये माल्टा है सर, ये सफ़र में आपको चक्कर उल्टी नहीं आएगी और स्वास्थ्य के लिए बहुत बढ़िया होता है ये।
अच्छा, और क्या-क्या यहाँ की विशेषता है? आपका गांव यहाँ से लगभग कितनी दूर होगा?
मेरा गांव यहाँ से अभी डेढ़ सौ मीटर, दो सौ मीटर पे है, आगे चल के इधर से।
हम्म।
जी।
तो और कुछ बताइए अपने बारे में, और यहाँ का जो रहन सहन है, यहाँ पर जो कॉलेज है, बच्चे यहाँ पर कहाँ पढ़ने के लिए जाते हैं?
बच्चे तो सर यहाँ से कम से कम पाँच किलोमीटर दूर जाते हैं पैदल पढ़ने के लिए।
पाँच किलोमीटर पैदल?
जी।
अच्छा, देखिए एक और नई बात निकल कर आई कि पाँच किलोमीटर बच्चे यहाँ से पैदल चलने के लिए जाते हैं, चल कर जाते हैं पढ़ने के लिए। तो साथियों आप देख सकते हैं कि किस प्रकार की ये ज़िंदगी लोग गुजार रहे हैं। और आप देख ही रहे हैं कि जब भी आप इस रास्ते पर आएँ तो इन लोगों को ज़रूर हेल्प करें, इन लोगों की हेल्प करें, क्योंकि इन लोगों की जो आदत हमें अच्छी लगी, बाकी में इनकी आदत बहुत ही अच्छी है और आपकी पूरी हेल्प करेंगे, मदद करेंगे खाना बनाने से लेकर हर चीज़ की। तो यहाँ पर देखिए ये छोटी सी दुकान है और आंटी जी भी हैं, इनसे बात करेंगे। आंटी जी आपका क्या नाम है?
मेरा नाम मकानी देवी है।
अच्छा, आप यहाँ पर ये जो काम करती हैं तो कैसे जीवन यापन करती हैं आप?
काफ़ी कठिनाई हो होती है हमें।
कठिनाई?
हाँ, कठिनाई होती है।
अच्छा, देखिए हमने पहले भी कहा था कि Mission 2024 हमारी ओर से भी चल रहा है और इस समय आप इनकी दुकान में भी देख रहे हैं, छोटी सी दुकान है लेकिन मोदी जी आपको ज़रूर नज़र आएंगे। आप गौर से देखिएगा, मोदी जी का हमारा संकल्प विकसित भारत। तो इनसे थोड़ी सी जानकारी लेते हैं Mission 2024 को लेकर, क्योंकि चुनाव भी आने वाला है। तो 2024 में क्या आप मोदी जी को वोट देंगे और क्या किन किन मुद्दों पर वोट देंगे?
देंगे और गरीबों की मदद करते हैं।
अच्छा, आपकी क्या क्या मदद हुई अब तक मोदी जी की तरफ से?
अभी तो हमारे तो कोई मदद नहीं है, सुन में आए लोग गरीबों की मदद करते हैं। लोगों को सिलेंडर मिला, हमें वो भी नहीं मिला।
अच्छा,
कॉलोनी मिली, वो भी नहीं मिली हमें। हमें कुछ नहीं मिला अभी।
अभी आपको कुछ नहीं मिला लेकिन फिर भी आप मोदी जी को ही वोट करने जाएंगे?
क्योंकि स्कूल से काफ़ी वो करते हैं वो, हमारे बच्चे स्कूल से काफ़ी सुविधा मिली मोदी से, इसलिए।
अच्छा अच्छा, तो लग रहा है आपको कि तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी जी ही बनेंगे।
देखते हैं हम।
देखिए और भी ये भी भैया हैं, उत्तराखंड के हैं शायद, आप उत्तराखंड के ही हैं?
जी भाई जी।
हाँ, तो आपका क्या नाम है?
मेरा नाम ऋतिक मेहरा है।
अच्छा, तो हमने जैसे अभी मोदी जी की बात की, तो यहाँ की कुछ ऐसी स्पेशल स्पेशलिटी बताइए, कोई विशेषता जिससे लोग यहाँ की ओर आकर्षित हों, आपके गांव की ओर, आपकी ओर।
जी। जी। देखिए ऐसे तो चार धाम वाला तो आपको पता ही है सबको, जो चार धाम है तो यही है उत्तराखंड में।
हम्म, हम्म,
और धार्मिक स्थल भी है एक तरीके से है ही। पर
अच्छा, तो Mission 2024 मोदी जी की ओर से चल रहा है, चुनावी रैलियां हो रही हैं, पुष्पेंद्र सिंह जो धामी हैं यहाँ के मुख्यमंत्री हैं वो भी यहाँ पर लगे लगे हुए हैं।
हाँ जी हाँ जी। जी
तो आपको क्या लगता है कि तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी जी ही बनेंगे?
जी जी। <laughs> देखिए वो हो ही सकता है सर, अब क्या बोले हम।
अच्छा, यहाँ पर मोदी जी ने क्या क्या सुविधाएं दी?
सभी चीज़ें हैं हमारे पास तो सिलेंडर भी है और वो आवास योजना भी है।
आपको मोदी जी की उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर मिला है और जो आवास विकास योजना है, आपको घर मिला है, ढाई लाख रुपए आए?
मिला है भाई जी बिल्कुल। आवास विकास योजना भी हमें मिली है। दोनों जी ढाई नहीं एक एक तीस आई थी हमारे यहाँ।
अच्छा, एक तीस, अभी पहली किस्त आई होगी शायद, हो गया पूरा?
हाँ। नहीं हो गया पूरा पूरा फाइनल करके दे दिया हमने।
अच्छा, कोई घोटाला गड़बड़ तो ऐसा ऐसा तो नहीं कि ढाई लाख रुपए लेने के लिए जो अधिकारी होते हैं वो क्या करते हैं कि मेरे में अकाउंट में बीस हज़ार दे दो, ऐसी कोई रिश्वतखोरी यहाँ पर?
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं कुछ नहीं हुआ, ऐसा कुछ नहीं हुआ हमारे साथ हमारे साथ जो भी है सब बढ़िया हुआ।
आप यहीं के रहने वाले हैं?
हम यहीं के हैं लोकल ही।
तो देखिए साथियों, हाँ
भाई ये है हमारे गाँव में पानी पुनी की थोड़ा दिक्कत है, वो तो अब कोई प्रधान नहीं है, वो हर सिटी के तरीके से प्रधान वगैरह भी कुछ काम नहीं करते तो वो हर चीज़ बात है तो।
देखिए वो, अच्छा, तो देखिए आप देख ही रहे हैं कि किस तरह का यहाँ पर जीवन है और यहाँ के मौसम में भी एक हमने करवट देखी है, बदलते हुए मौसम को देखा है, क्योंकि जहाँ से हम आ रहे हैं, हम गंगोत्री से आ रहे हैं और वहाँ पर माइनस बारह डिग्री सेंटीग्रेड, हर्षिल पर माइनस आठ डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन यहाँ पर यदि आप कैंपिंग भी करना चाहें तो यहाँ का मौसम इतना अच्छा है कि धूप निकली हुई है, यहाँ तक कि जो उत्तरी में मैदान है, जो मैदानी इलाका है, जैसे बुलंदशहर हो गया, अलीगढ़ हो गया, वहाँ पर कड़ाके की ठंड है, लेकिन यहाँ पर पर्वतों पर इतनी ठंड नहीं है। देखिए यहाँ पर आप जब भी आइए तो इन लोगों की भी मदद कीजिए, यहाँ पर रुकिए, ये आपको भी मदद करेंगे और आप इनकी भी मदद कीजिए, क्योंकि इनकी अर्थव्यवस्था इस छोटी सी दुकान से ही चलती है। तो साथियों इसी प्रकार बने रहिए हमारे चैनल Ek Sandesh के साथ। मैं राहुल लोधी आपसे विदा लेता हूँ। जय हिंद।